जब भी हमें कुछ हल्का फुल्का या हेल्दी खाने का मन होता है तो इडली का नाम पहले आता है। तो आज मैं आपके लिए रेसिपी लेके आई हूँ रवा इडली। रवा इडली यानी कि सूजी की इडली, जो झटपट से बन जाए और खाने में भी हेल्थफुल होती है और बनाने के लिए तो बहुत ही आसान होती है। तो चलिए शुरू करते हैं रवा इडली। रवा इडली यानी सूजी की इडली बनाना करते हैं शुरू। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सब ठीक होगे। तो पहले तो मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल पे। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, एक कप भर के मैं यहाँ पे सूजी ले लूँगी। सूजी कोई भी आप ले सकते हो। मैंने यहाँ पे नॉर्मल जो सूजी आती है, हम सूजी का हलवा घर पे बनाते हैं, वही सूजी ली है मैंने। और उसी कप से मैं यहाँ पे डाल दूँगी, उसी कप बड़ा भर के ये दही। दही में इतनी ही डालूँगी जितनी मैंने सूजी डाली है। और यहाँ पे जाएगा थोड़ा स्वाद के अनुसार नमक और दो चम्मच भर के तेल डाल दूँगी और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। अभी हमें पानी या कुछ भी नहीं डालना है, बस हमने जो कप भर के दही लिया था उसको ही मिक्स करना है। हमें अभी कुछ भी नहीं डालना है। तो इसको मैं अच्छे से मिक्स करके ढक के दस मिनट के लिए रख दूँगी। तो फ्रेंड, हमें बनाना है अभी सांभर। इडली तो हमने भिगो के रख दी है। तो यहाँ पे मैंने दो बड़ी साइज़ के टमाटर लिए हैं, थोड़ी सी मैंने लौकी ली है और दो मैंने यहाँ पे सिंगे लिए हैं। और फूल गोभी तो मैंने नाम की ही ली है, वो तो आपको दिख रहा ही होगा। और यहाँ पे मैंने एक बड़ी साइज़ का गाजर लिया है और दो हरी मिर्च लिए है और एक बड़ी साइज़ का मैंने प्याज ले लिया है और कड़ी पत्ता लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, कुकर चढ़ाएंगे और उसके अंदर डाल देंगे तेल। तेल थोड़ा सा ही गर्म हमारा हो जाएगा और हम उसमें डाल देंगे राई। राई जब चटकने लगेगी तो उसके अंदर मैं डाल दूँगी ज़ीरा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि हमें यहाँ पे तेल इतना ज़्यादा गर्म नहीं करना है। तेल हमें थोड़ा सा ही, थोड़ा सा हल्का सा ही गर्म करना है। उसके बाद हमें तुरंत ही राई डाल देनी है। राई चटकने के बाद ही हमें उसमें डालना है ज़ीरा। ज़ीरा हमारा जलने, ज़ीरा को जलने से देर नहीं लगती है, इसीलिए ज़ीरा डालते ही हमें थोड़े से मेथी के दाने ऐड कर देने हैं। और यहाँ पे मैं डाल दूँगी थोड़े से कड़ी पत्ते। उसके बाद डाल देंगे हम यहाँ पे जो प्याज कट करके रखी है हमने लंबी लंबी साइज़ में, तो वो हम प्याज डाल देंगे। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, हमें थोड़ा सा हल्का सा ही ऐसे भूनना है। और अभी मैं थोड़ी सी हींग डाल दूँगी। हींग तो सांभर में डालना ही डालना है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, इसलिए मैं थोड़ी लेट डालती हूँ। तो अभी हम थोड़ा सा ही प्याज को भुनेंगे, इतना ज़्यादा नहीं चलाना है हमें।
तो देखिए इधर मैं क्या कर रही हूँ, जो मैंने यहाँ पे मिर्ची काट के रखी थी लंबी लंबी स्लाइस में, जो तीखी वाली आती है वो ये मैं लेनी है। तो इधर मैं इसको बाद में डालूँगी, पहले मैं नहीं ऐड करूँगी, प्याज भूनने के बाद ही मैं उसको डालूँगी, उसके बाद मैं डाल दूँगी टमाटर। टमाटर डालने के बाद ही फ्रेंड्स हमें यहाँ पे नमक डाल देना है ताकि नमक टमाटर हमारा जल्दी से गल जाए। जब भी मैं कोई भी सब्ज़ी बनाती हूँ, कुछ भी बनाती हूँ, टमाटर डालने के बाद ही मैं नमक डाल देती हूँ तो हमारा टमाटर गलने में इतना टाइम नहीं लेता है। तो अभी हम डाल देते हैं थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने के बाद हमें हल्का सा भूनना है और थोड़ी देर के लिए रख देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा टमाटर अच्छी तरह से गल चुका है। तो हमारा टमाटर गल चुका है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके अंदर डाल देंगे जो हमने सब्जियाँ काट के रखी है वो। तो पहले तो हमारी जाएगी यहाँ से लौकी, ये डाल दी मैंने लौकी, उसके बाद जाएगा सिंगा। सांभर में फ्रेंड्स सिंगा तो डालते ही है, बहुत ही अच्छा लगता है। मैं तो हर सब्ज़ी में सिंगा डालती हूँ क्योंकि मेरे घर पे तो वो पेड़ है, मैं कभी आपको दिखाऊँगी। तो इधर जाएगा गाजर और फूल गोभी तो मैंने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर देना है। तो पहले तो मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी, अच्छे से इसके ऊपर ये टमाटर वाली कोटिंग हो जाएगी। तो उसके बाद मैं डाल दूँगी सारा जो हमारा बेसिक मसाला है वो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं कोई और मसाला नहीं डालूँगी, जहाँ पे यहाँ पे मैं सिर्फ थोड़ा सा गरम मसाला, आधी चम्मच जितना गरम मसाला डाल दे रही हूँ और एक चम्मच जितना यहाँ पे मैं डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च। और यहाँ पे मैंने ले लिए है दो बड़े चम्मच भर के सांभर मसाला। बस सांभर में तो सांभर मसाला ही ज़्यादा पड़ता है तो अच्छा लगता है, दूसरा मसाला मैं नहीं डालती हूँ, इसलिए मैंने कलर के लिए लाल कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है। तो अभी हम इसको कर देंगे अच्छे से मिक्स। मिक्स करने के बाद इसके अंदर जाएगा थोड़ा सा पानी ताकि हमारा मसाला जले नहीं, इसलिए मैं मसाला डालने के बाद थोड़ा सा दो चम्मच इतना पानी डाल देती हूँ और अच्छे से इसको मिक्स कर दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरा मसाला एकदम से अच्छे से मिक्स हो चुका है। मसाला डालते ही थोड़ा सा पानी डाल देना, पानी डालते ही हमें अच्छे से उसे मिक्स करना है। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है, डाल दी है थोड़ी सी तूर की दाल। तूर की दाल मैंने यहाँ पे एक घंटे के लिए भिगो के रख दी थी। तो अभी मैंने क्या किया है, मसाला मेरा मिक्स हो गया। उसके बाद ही मैंने तूर की दाल डाल दी है इसके अंदर, उसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। उसको मैंने अच्छे से मिक्स कर देने के बाद यहाँ पे देखो मैं क्या कर रही हूँ, पानी डाल देती हूँ।
तो इधर मैं पानी सांभर में आपकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हो। मैंने यहाँ पे तीन बड़े गिलास भर के रख दे रही हूँ पानी। तो सांभर में तो फ्रेंड्स ज़्यादा तरी वाला ही सांभर हमें अच्छा लगता है, ताकि हमें इडली के खा, इडली के साथ खाने में कोई दिक्कत ना इडली के साथ खाते हैं तो सांभर हमें तरी वाला ही एकदम से चाहिए। तो अभी मैं क्या करूँगी, इसको बंद करके मैं चार विसल आने तक का इंतज़ार करूँगी। तो ढक्कन लगा के मैं बंद कर दूँगी, फिर यहाँ पे चार सीटी बजेगी, उसके बाद में उसका प्रेशर निकल जाएगा तो खोल दूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो मिक्स करके हमने रखा था दही और सूजी को इडली के लिए तो उसको हम अब निकाल लेंगे और इसके अंदर हम पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद फ्रेंड्स हमें देखना है कि हमारा जो ये खीर है अच्छे से तैयार है कि नहीं। तो मैंने यहाँ पे जितना पानी चाहिए था उतना भी डाल दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स अभी हम क्या करेंगे, जो इडली का सांचा आता है उसके अंदर मैं तेल लगा लूँगी अच्छे से, ताकि हमारी इडली यहाँ चिपके नहीं और बड़ी आसानी से निकल पाए। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ, हमारे पास ये इडली का सांचा ना हो तो भी चलता है, हम प्लेट में तेल लगा के भी इडली बना सकते हैं। तो इधर मैं देख लूँगी हमारा इडली का मिश्रण तो अच्छे से ये फूल चुका है। तो इसके अंदर मैं डाल दूँगी एक इनो। यहाँ पे मैं इनो डाल दूँगी, उसके बाद मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान रखना है कि इनो डालने के बाद हमें थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से जल्दी करके हमें यहाँ मिक्स करना है। जल्दी से मिक्स करके हमें जो इडली का सांचा तैयार के रखा है हमने, जो तेल लगा के रखा है तो उसके अंदर हम भर देंगे। जल्द से जल्द ये काम करना है हमें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं एक एक चम्मच भर के डाल रही हूँ, ज़्यादा हमें नहीं भरना है क्योंकि हमारी इडली फूलने के लिए जगह लेती है, इसीलिए मैं यहाँ पे एक चम्मच भर के डाल रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने पूरे सांचे में इडली भर के रख दी है तो मैं यहाँ पे पानी चढ़ा दिया है तो इसके अंदर मैं डाल दूँगी। इडली हमारी यहाँ पे इतना टाइम नहीं लेगी पकने के लिए, ये हमारी इडली पंद्रह या अठारह मिनट में बनके तैयार हो जाएगी। तो मैं इसे अभी ढक के रख देती हूँ और मैं गैस की फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम कर दूँगी, इतना हमें तेज़ नहीं करना है। और यहाँ पे हम देख लेंगे हमारा सांभर सांभर में कुकर में हमारा प्रेशर निकल चुका है। तो अभी हम देख लेंगे हमारा सांभर, देखो कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो इसको हमें थोड़ा और लुक देना है तो इसलिए मैं थोड़ा सा इसको मिक्स कर देती हूँ।
फ्रेंड्स देखो यहाँ पे हमें थोड़ा सा और सांभर को लुक देने के लिए दो मैंने लाल मिर्च सूखी वाली आती है वो ली है, थोड़ा सा तेल लिया है और उसको मैंने तड़का लगा दिया है कश्मीरी लाल मिर्च वाला। तो यहाँ पे देखो गर्मा गर्म सांभर में मैंने कश्मीरी लाल मिर्च वाला तड़का लगा दिया है तो हमारे सांभर का लुक बहुत ही अच्छा आ जाएगा। एकदम से हमारा सांभर तीखा भी नहीं लगेगा और कलरफुल लगेगा, इसीलिए थोड़ा सा तड़का देना ज़रूरी है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस सांभर को और थोड़ा गार्निशिंग के लिए हम थोड़ा सा इसके अंदर धनिया पत्ता ऐड कर देंगे। फ्रेश धनिया पत्ता हम ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, हम यहाँ पे अभी सर्दी का सीज़न है तो फ्रेश धनिया हमें मिल ही जाता है, तो इसीलिए मैं सर्दी के सीज़न में धनिया का यूज़ बहुत ही करती हूँ, इसीलिए मैं हर सब्ज़ी में बहुत ज़्यादा डालती ही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे यहाँ इडली फूल के तैयार हो चुकी है अच्छे से। तो मैंने बोला था ना फ्रेंड्स, हमें इडली को एक एक चम्मच भरना है ताकि हमारी इडली भी फूलने के लिए जगह लेती है, इसीलिए मैंने एक ही चम्मच भर के रखा था सांचे में। फिर भी हमारी इडली कितनी अच्छे से फूल के तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैं इसको अलग कर रही हूँ सांचे से, यहाँ छुरी की मदद से मैं इसको निकाल लूँगी। तो फ्रेंड्स हमारी इडली अच्छे से फूल के तैयार हुई है, देखो कितनी अच्छी स्पॉन्जी बनी है हमारी इडली। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं देखो एक एक करके सारी इडलियाँ ऐसे निकाल लूँगी, बड़ी आसानी से हमारी इडली निकल जाती है। तो फ्रेंड्स देखो यहाँ पे मैंने सारी इडली निकाल के तैयार कर ली है और देखिए मैं यहाँ पे तोड़ रही हूँ इडली को, बड़ी आसानी से तोड़ रही है। बहुत ही अच्छी हमारी इडली बनके तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कितनी स्पंजी और जालीदार बनी है हमारी इडली। और एक इडली मैं आपको उठा के दिखाती हूँ, एकदम से वो स्पंज हो रही है और एकदम से उसका शेप ले रही है। देख सकते हो फ्रेंड्स कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है हमारी इडली। तो फ्रेंड्स अभी मैं ये प्लेट लगा दूँगी इडली सांभर की। तो देखो फ्रेंड्स मेरी ये इडली सांभर की रेसिपी आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और आपके दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको रोज़ बोलती हूँ और आज भी बोलती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मेरी हर एक वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुँच सके। और एक नई वीडियो के साथ मिलती हूँ। आज के लिए बस इतना ही। Bye bye.